इस समय जब मैं आपसे बात कर रहा हूं, मिशन वंदे भारत चल रहा है, जिसमें विदेशों से भारतीयों को एयरलिफ्ट करके वापस लाया जा रहा है। इस देश ने जो पहला बड़ा एयरलिफ्ट किया वो आपकी अगुवाई में था, जिसमें आप विदेश राज्य मंत्री रहते हुए विदेशों से भारतीयों को वापस लेकर आए थे। इस बार के मिशन में और पिछली बार के मिशन में आप अंतर क्या देखते हैं और कितना सक्सेसफुल इसको देख रहे हैं?
देखिए, अंतर हर मिशन एक अलग तरह का होता। अब हम उन लोगों को लाने की कोशिश कर रहे हैं जिनके या तो वीज़ा समाप्त हो रहे हैं, या जो वहाँ पे स्टूडेंट है वो फंस गए हैं, या जो बहुत ज़रूरी है उनको लाना है। आकर वहाँ से पहले उनका मेडिकल चेक होना, यहाँ पर आकर उनका मेडिकल चेक होना, उसके बाद उनकी क्वारंटीन करके, ताकि वो लोग कोई प्रकार का ना संक्रमण लेकर आए, ना उनसे किसी को संक्रमण हो। इस चीज़ का बहुत ध्यान रखने की ज़रूरत है। जो इससे पहले के जो मिशन थे उसमें इस महामारी का, किसी महामारी का प्रकोप नहीं था। तो आप गए, आपने लोगों को उठाया, जो भी स्थिति थी, चाहे युद्ध की स्थिति थी या युद्ध की स्थिति नहीं थी, आप उनको लेकर वापस आ गए, उनको अपने अपने घर भेज दिया। अब कोशिश ये हो रही है कि उनको हम लेकर आए और बहुत एहतियात के साथ लेकर आए। आपने देखा होगा अभी जब बीच के अंदर आ, लोगों की हरकत शुरू हुई है, थोड़ी ढील देने के बाद संक्रमण कई जगह पर बढ़ गया है, और इसलिए इस वंदे भारत अभियान के अंदर बहुत सावधानी बरतने की जरूरत है, क्योंकि जिन देशों से लाया जा रहा है वहां पर संक्रमण काफी है। हमको अपना बचाव करना है, अपने लोगों का बचाव करना है।
सरकार ने आपसे सलाह की इस एयरलिफ्ट प्लान को लेकर?
देखिए, हम तो सरकार का हिस्सा हैं सर, हम तो सरकार का हिस्सा हैं। अभी मैं सड़क परिवहन देख रहा हूं, तो जो लोग इसके अंदर लगे हुए हैं, जो लोग इस काम को अभी देख रहे हैं, मेरे ख्याल से उनको अगर सलाह की जरूरत पड़ेगी तो जरूर पूछेंगे।
आप पूर्व सेना अध्यक्ष भी रहे हैं और इस समय आज जब हम आपसे बातचीत कर रहे हैं, इसके चार दिन पहले तक की तस्वीरें आपने टेलीविजन पर देखी हैं, जिसमें दो बड़े आतंकवादी हमले हुए। हंदवाड़ा में दो दिन ऐसा हुआ लगातार कि हमारे सुरक्षा बलों के जवान शहीद हुए, एनकाउंटर हुए, गोली चली दोनों तरफ से, आतंकवादी मारे गए, रियाज नायकू की मौत भी हुई। लेकिन इससे जो सवाल खड़ा हुआ वो ये कि सरकार ने 370 हटाने का फैसला लेने के बाद जो बात कही थी कि देखिए आतंकवाद अब काबू में आ गया, सब कुछ अब ठीक हो जाएगा Kashmir में, वो पिक्चर असल में पूरी तरह साफ है नहीं अभी।
देखिए, 370 का आतंकवाद के साथ क्या रिश्ता है वो एक अलग चीज है। वो रिश्ता क्या है? 370 लोगों के मन के अंदर इस चीज को बढ़ावा देता था कि Kashmir अलग है और उसका फायदा जो परोक्ष युद्ध हमारे खिलाफ लड़ रहे हैं उनको मिलता था। आतंकवादी कुछ रहेंगे, जो अभी बचे हैं उनका भी सफाया होगा। और मानकर चलिए जो हमारे सशस्त्र बल हैं, सेना है, जे&के की पुलिस है, सीआरपीएफ है, बीएसएफ है, सब लोग जो वहां पे लगे हुए हैं वो इसी चीज को लेकर लगे हुए हैं कि वहां से आतंकी समाप्त हो जाएं। आतंकी समाप्त करने का सिर्फ एक ही तरीका नहीं होता, आतंकी समाप्त भी हो, लोगों के मन की स्थिति भी बदले, लोगों के दिमाग के अंदर भी बदलाव आए और वहां पर विकास हो। सारी की सारी चीज विकास से जुड़ी होती है। और जिस प्रकार से प्रधानमंत्री जी ने विकास के लिए जो भी वहां पर दिया है, जो भी चीजें वहां पर शुरू की है, पहली बार मेरे ख्याल से Kashmir के अंदर लोगों को दिख रहा है कि विकास क्या होता है। मेरा वहां पे काफी रहना हुआ है और मैं इसलिए आपको बहुत पुरजोर इस चीज का मैं समर्थन करके कह सकता हूं कि स्थिति बदलेगी। हमें एक दो वाक्यों के ऊपर नहीं जाना चाहिए। वाक्य होते हैं, कई चीजें होंगी। हम जब लाइन ऑफ कंट्रोल पर होते हैं या ऐसी जब आंतरिक स्थिति खराब हो अगर वहां पर होते हैं, एक दो चीजें होंगी, लेकिन इनके ऊपर काबू पाया गया है, ये आप देखते जाएंगे।